हेलो गाईस, वेलकम टू ए अनोधर ब्लोग तो नहीं वोलूगा, क्यूंकि आज जो मैं आपको सुनाऊंगा ना वो एक कवीता है, वो मैंने खुद से लिखी है, फर्स टाइम लिखी है, अच्छी लगे तो बताना, तो ठीक है मैं स्टार्ट करता हूँ, यह मैंने कोपे पे मैं लिख लिए, वैसे मैंने वोट्सप पे माईक ओन करके वैसे मन से बोला था, और एक कवीता बन गई, बहुत सारी है, पहले मैं इसे सुनाता हूँ, फिर बाद में एक एक करके सुनाता रहंगा, तो श्टार्ट करता हूँ गाईस, तो यह जो कवीता है वो इस परकार है अभी यह बचपन है, अभी थोड़ा समन लो, अठारा पलस एज है, थोड़ी बात मान लो, अगा बुई गलती थोड़ी भी तो बात विगड़ जाएगी, मम्मी पापा की इज़्जत पूरी मिट्टी में मिल जाएगी, परो पढ़ा ही इत्ती जिससे तुम्हारा नाम हो, मम्मी पापा बोले, तुम उनकी सान हो, नहीं करी पढ़ाई अभी तो फिर तुम पस्ता आओगे, मम्मी पापा के सामने क्या मू दिखा पाओगे, चलना पढ़ा समल कर तभी कुछ बन पाओगे, इस एज में तुम बहुत से बैरिगेट पाओगे, मन जाएगा इधर उध तुम्हें इसे रोपना होगा, अपने आपको समझा कर चलना होगा, बहुत आएंगे मन भटकाने, लड़की इसेज में प्यार मुपत एक खेल है, इस खेल को समझना होगा, तो ऐसी ये कुछ इस परकार कहानिक सोरी स्टोरी थी, कभी था थी एक ठोटी सी, कैसी लगी, कमे लिखा है, लिखा नहीं है, बोला है, और ऐसे कविता बन गई, तो अच्छी लगी तो कमेंट करका बताना, और नेक्स्ट अगर आपको सुनना हो, तो बता देना मैं उसको भी लिख के, उसको भी आपको सुनाऊंगा, तो मिलता हूँ अपने नए कविता में, ये कैसी लग आपको जो भी बताना,